नमस्कार दोस्तों मैं आपका स्वागत करता हूँ आपके अपने चैनल तेशी विल कॉंटक्ट हुए दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं बहुत सारे मालिक लोग जो होते हैं जिनको घर वनवाना होता है वो ठेकेदार तो ढूंडते हैं लेकिन ठेकेदार सस्ता ढूंडते हैं तो जैसे आदमी सस्ता आदमी ढूंडते हैं ठेकेदार तो आदमी सस्ते भी मिलते हैं और महेंगे भी मिलते हैं तो आज हम जो बात करेंगे जो मालिक सस्ता ठेकेदार ढूंडता है उसको कितने फायदे और कितने नुकसान होते हैं मैं इस पर बात करूँ आ और ये practically बाते हैं ये कोई हवा हवाई बाते नहीं होती है मेरी जो भी बाते होती है वो मैं अपना experience लोगों के साथ share करता हूँ बहुत सारे लोगों को ये problem आती है कि sir हमें काम नहीं मिलता ये बहुत सारे ठेकदार कहते हैं और वो कहते हैं सर बहुत सारे लोग है जिनको कुछ नहीं आता उनको काम मिल जाता है तो ये बहुत सारे पॉंट्स हैं जिनको आज हम एक एक करके clear करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले जो नए ठेकदार होते हैं वो और पुराने ठेकदार होते हैं वो ये दोनों ये ठेकदारों की problem होती है कि rate के बारे में discussion कैसे करें अब पहला point आता है मालिकों के लिए जो मालिक सस्ता ठेकदार डूंडते हैं उनको फायदा होता है और नुकसान होता है तो ये दोनों point के लिए पहले ठेकदारों को जो ठेकदार होते हैं उनको भी समझना चाहिए और जो मालिक होते हैं उनको भी समझना चाहिए तो सबसे पहले problem जो होती है मालिक की होती है मालिक चाता है कि हमें सस्ता ठेकदार मिल जाए जिससे हमारा काम सस्ते में हो जाए हमारे बहुत सारे पैसे बच जाते हैं लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है ये मैं अपनी मेरी नजर की बात कर रहा हूँ सभी आदमी एक जैसे भी नहीं होते हैं लेकिन मैंने जहां तक देखा है और मैं जहां तक जानता हूँ मैं अपने खुद की बात करता हूँ बाराई पंध्रा कैसे हो गई मैं एक उधान के तौर पे आपको रेट के बारे बात कर रहा हूं यह मुस्चे haya किफिसी ही दुनिया में कहीं काम की एक रेट होती है बहुत सारी लोग मेरे से फोन करका पूछ लेते हैं उसमें आरम से आप देख सकते हैं, चैनल पर जा सकते हैं, यवाट से पाय का मैसेज करते हैं, वहाँ पे सारी चीज़ें आपको उबलग हो जाती है, सबसे पहले जो मालक सोचता है, कि मुझे सस्ता ठेकेदार मिलता है, तो उससे मेरा बचत हो जाएगा, अब जब बचत करने है, कि मुझे यहाँ पे नुकसान होने वाले क्या है, तो वो आदमी कभी उस आदमी को काम नहीं देगा, जो सस्ता होगा, क्यों, इसका रीजन क्या होता है, दोस्तो इसके अंदर दोनों चीज़े हैं, पहले में इसके प्रोब्लम की बात कर लेता हूँ, मालकों को क्या प् कर लेता है, तो उसके लिए वो काम तो करता है, लेकिन काफी चीज़ें ऐसी होती है, वहाँ पर वो कंप्रोमाईज कर लेता है, क्या होता है, मैं नीचे से ही बात कर रहा हूँ, एक तो जो नीचे फॉन्डीशन बगीरा होती है, उसकी प्रोपर लेयाउट के तौर पे नह करते हैं यह चोटे कामों में जादा दिक्कत होती है जैसे पचास गज़ का यह सो गज़ का जो मकान बनाते हैं यह दो सो गज़ का चोटा मोटा मकान जैसे लोगों को जैसे कच्ची कलोनियों में हो गया मीडियम साइज में ऐसी जगे पर करते हैं तो उनको मालिकों को भी नह अब वहाँ पे क्या होता है जहां पे कॉलम के अंदर जो रोडी डलती है वो पूरी प्रोपर रोडी भी नीडल पाती है मैंने देखा हुआ है जहां पांच बोरी की रोडी लगती है वहाँ एक बोरी में काम कंप्लिट कर देते हैं यह प्रैक्टिकली बाते हैं मेरी क्योंकि कि मैं इसको कभी भी ignore नहीं करता क्योंकि मैंने आकों से देखा हुआ है और आज भी ऐसा काम होता है और ये ठेकेदारों को बीच में जो ठेकेदार बैठते हैं वो जानते भी हैं अब दूसरी point आता है कि चलो नीचे होगी layout proper नहीं होता है जब layout proper नहीं होता है तो column आगे पी बहुत सारी चीजे हैं जैसे BIP कलोनिया होती है उसके अंदर एक 5 mm का भी फरक अगर पड़ता है तो उसमें धिक्कत आती है कि column थोड़ा सा out हो गया तो जब भी वहाँ पे कोई furniture बगेरा लगाएंगे तो वो सारी चीजे out हो जाती है अब उसको करने के लिए बहुत सारी problem खड़ी होती है या तो उसके size का बनाया जाए या फिर उस size को सीधर किया जाए तो वहाँ पे तोड़ जोड़ करके compromise ही किया जाता है बाकी सही काम हो नहीं पाता है दूसरी चीज अब आता है उसी के अंदर layout के अंदर जब column आगे पीछे हो जाता है तो दिवाल आड़ी ट पड़ेगा पलस्तर करेंगे पलस्तर में थोड़ा घंबरोमाईज करेंगे तो जहां पर आदा इंची या एक इंची पलस्तर का margin होता है बहां पर अपर डेड़ेंची दोंची पलस्तर करना पड़ जाता है अब आपने और आगे देख लिभीजीTube जब छसत करते हैं यह च तांग दिया, बस सेट्रिंग हो गई जी, उपर सरीय वांद दो, सरीय वांद को उसमें रोडी डाल रहे, अब मैंने देखा है, बहुत सारी जगे पे, जब छटका पलस्तर करते हैं, तो कहीं पर दो इंची मसाला आ जाता है, कहीं पर जीरो जीरो आता है, कहीं पर आदा नहीं लगता, माल किसी और का लगता है, और जब एक, सपोज करियेगा, एक दिवाल के अंदर, अगर डेड़ इंची, दो इंची मसाला चापते हैं, तो माल किसका गया, वो पैसा किसका गया, वो सिर्फ मालिक का जाता है, वो ठेकदार का नहीं जाता है, अगर यही काम, ठ बहुत सारी ऐसी चीजे हैं, जो बैसा ठेकदार होगा, वो ऐसे आदमियों से पकड़ के चनाई मनाई करा देता है, कहीं पर दिवाल थोड़ी आड़ी ठेड़ी भी हो जाती है, चल जाता है, थोड़ा सा उपर से तिरसा कर दिया, या आगे पीछे हो गया, तो कहीं पर जीरो बुंदा लगा के पलस्तर करना है, जब बुंदा लगा के पलस्तर कब किया जाता है, जब दिवाल को एक जैसी सौल में देखाने के लिए, तो कहीं पर जादा, अगर दिवाल आड़ी ठेड़ी होगी तो उसमें मसाला जादा आता है, अब लोकल में क्या है, बुंदा लग लेकिन उनको इस चीज़ का बता नहीं होता इसलिए उनको लगता है कि मैंने सस्ते में काम करवा लिया अब दोस्तों और इसकी एक बड़ी problem बता रहा हूं है बहुत बड़ी problem कि बाद कर रहा हूं है local area के अंदर जो ठेकेदार होता है जो local होता है वो क्या करता है जब भी rate द लेकिन वह बिएम आता है वह क्या करते है वह पिन इने चाहिए तो लटक भी ना दे करके पूरा पिलनट चार सर्य वैसे डाल ढलग सो हो जाता है कि आमने दिवाल पर भीम दिया है लेकिन वह पर по भी काम नहीं आता है रियल्टी में अगर आप इस बात को किसी से पूछिएगा इस टेक्चर एंजिनियर से पूछिएगा तो वो आपको एक एक चीज का जवाब दे देगा कि ये बीम जो डाला है एक्ष्ट्रा सरीय डाला है वो लोड के लिए होता है बाकी जितनी स्ट्रें होती है उसको लोड के उसके लोड को पूरा कवर कर लेता है तो इसलिए वो चीजे वो जो लोकल आदमी होता है और कहता कुछ नहीं होता जी ऐसा कर दिया ये सही है तो ऐसी कंडिशन में मामला गड़ बढ़ा जाता है अब आजाईए आप उस ठेकेदार के पास जो बीम देना है लटेक बीम देंगा थो लटेक बीम के अंदर सेटरिंग उसकी बढ़े जाती है सेटरिंग का खथेकेदार कोई भी हो उसको काम चाहिए होता है लेकिन उसे पता होता है कि इस काम में मेरे को यहां पे नुकसान हो रहा है तो नुकसान में काम कभी भी नहीं करेगा वो सीधा ऐसी अगर कोई भी candidate जो ठेकदार होते हैं वो सीधा कह लेते हैं कि सर एक काम करिएगा इस काम को इतनी रेट में से profit निका लेगा ठेकदार कभी भी घाटे का सोधा करने चाहता है नहीं है अब उल्टा सीधा काम करेगा तो उल्टा सीधा कामで कड़के चल देगा और जैसे चल देता तह इसको नुकसान किस बात का उसकी द्यारी तो बना लेगा और ध्यारी बना लेगा तो माल को नुक्सान इतना होता है कि मालेक को सोच wrapping नहीं नहीं पाता है तो इस तरीके से अगर आपको काम करना है तो आपको पहले compromise करना होगा ठेकदार की rate में भी और जो मालिक है उसको भी उसमे rate में देखना होगा कि बागे में क्या ये चीज करके देगा या नहीं देगा, पूरा प्रॉपर काम करेगा ले आउट पूरी करेगा या नहीं करेगा, रोडी पूरी डालेगा या नहीं डालेगा, लेकिन इस चीज़ों को ध्यान रखना, और ठेकदार एक चीज़ और कहते हैं कि मालक आपकी रोड़ी है जी मुझे माल बचाने में क्या दिक्कत है मैं तो खूब माल डालूँगा लेकिन माल डाने की जो लेवर लगती है वो भी एक्स्ट्रा होती है तो वहाँ पर कम्प्रोमाईज कर जाता है माल चाहे मालक का लगे लेकिन माल होते हुए भी वो कम्प्रोमाईज कर जाता है क्यों कर जाता है क्योंकि उसको पचत नहीं होती है लेकिन लेवर की पचत तो बची जाती है तो वो हो पर कई न कई तो गडवड करेगा सस्ता आदमी कही न कई problem करता है, और एक काबत आपने सुनी होगी कि महहर्गा रोई एक बार सस्ता रोई बार बार तो ये तो problem है, अगर आपको इस तरीके से काम करना है, तो आपको ठेक़दार जो भी होते हैं ठेकेदार पकड़ना चाहिए उसके पहले experience होना चाहिए उसको पहले सारी बाते होनी चाहिए उसको पहले सबसे पहले तो आपको उसको drawing देनी चाहिए बहुत सारे कहते हैं अहांप एडिय की रोज दो और मैं यह достиウ बना दिया इस रोज में दोस्तों यही प्रोब्लम की जड़ है, जहां पे आपको पूरी प्रोपर ड्रोइंग नहीं मिलती है, वहां पे काम करना भी मुश्किल है, वहां पे उल्टा सीधा काम कराएंगे, आगे पीछे यह चोटी दिवाल होगी, यह कमरा चोटा होगी, इसको बढ़ा दो, इसको घटा दो, तो जब भी यह काम करते हैं, तो वह ठेकदार फसता है, और फिर एक बार जब आद भी फस गया, तो फस गया, उसके बाद उसका कुछ होई नहीं सकता, तो वह दिक्कत होती है, बहुत सारे लोग तो ऐसे होते हैं, पैसे लेके, और मालिकों को भग जाते हैं, बाद में मालिक रोता रहता है, फिर बाद में जाके उसको डर लगता है, कि कोई भी ठेकदार आगा, उसको पैसे पूरा मत दो नहीं, तो भग जाएगा, लेकिन जो आदमी महेंगा होगा, गहके रेट लेगा, अच्छी रेट लेगा, तो वो आदमी कभी भी भगेगा नी, अच्छा काम करेगा, अच्छा पैसा लेगा, टाइम पर पैसे लेगा, और जिस आदमी को टाइम पर पैसा मिल रहा है, वो आपका खुसी से अच्छा काम करके देगा, ये मैं खुद अपनी बाते बता रहा हूँ जब भी मुझे अच्छे पैसे मिलते हैं मैं अच्छा काम करता हूँ क्यों मैं किसी का नुपसान करूँगा क्योंकि मुझे सब चीज टाइम पे मिल रही है पैसा मिल रहा है अपना टाइम काम हो रहा है तो दिक्कत किस बात की है लेकिन अगर कोई आदमी आगे से कहीं न कहीं गड़बड़ी करता है मालक गड़बड़ी करेगा तो ठेकदारी भी गड़बड़ करेगा अगर ठेकदार गड़बड़ करेगा तो मालक भी गड़बड़ करेगा तो ये चीज़े होती है तो आपको इन चीजों का देखना चीए कि भई बाकाइद हमारा काम पूरा प्रोपर हो रहा है या नहीं हो रहा है और मैं यह कहूंगा कि जो भी अगर कोई पचासगज का मकान बनाएं या सोगज का मकान बनाएं तो प्रोपर उसको ड्रोइंग लेनी चाहिए अब बहुत सारे लोग क् प्रोइंग आजकल जो बैसे बहुत सारे लोग हैं वो ड्रोइंग बनाके आपको एक लेयाउट बनाके दे देते हैं उसको प्रोपर ड्रोइंग नहीं कहते हैं यह लेयाउट होता है एक लेयाउट से प्रोपर ड्रोइंग नहीं होती है अगर आपको प्रोपर ही काम कराना है तो structure engineer आपको अलग से drawing देता है उनसे बोलिएगा मुझे structure यानि कि still की drawing चाहिए तो वो अलग से देगा उसका charge अलग से लेगा visually light fitting होती है उसकी drawing अलग से होती है उसका charge अलग लेता है लेकिन local area में पैसा देखो मैं भी समझता हूँ कि किसी के पास पैसा कम होता है अपने रहने के लिए अगर कोई घर बना रहा है तो उसके लिए ये बहुत सारी चीजें हैं ये चीजें afford नहीं कर पाते हैं तो वो एक अलग बात हैं मैं ये नहीं कहता कि आपको छोटा हो बड़ा हो समय ऐसी drawing बनवानी चीए क्योंकि इसके अंदर पैसे खर्च होते हैं लेकिन ये भी ठीक है लेकिन जब भी काम करें तो कोसीज करें कि जितना अच्छा से अच्छा हो जाए अपना काम तो उसके लिए अच्छा काम करें तो अपनी drawing थोड़ी प्रोपरली drawing जरूर बनाएं उससे क्या होता है आपकी जगे निकलेगी क्योंकि दोस्तों मानके चलिएगा जो आदमी आर्किटेक्ट जो होते हैं एंजिनियर्स होते हैं वो 5-5 साल की डिगरी करके बैटे होते हैं वो डिगरी उनकी ब्यर्थनी होती है उनको किसी ना किसी प्रकार आपको उसका फायदा मिलता है वो जो पैसे लेते हैं उसका पूरा proper फायदा देते हैं आपको यह मस सूचेगा कि आर्किटेक्ट क्या करता है ड्रोंग बनाने में वो तो हम नहीं बना दिया वो आपके घर की कहान II है आप कैसे भी कर सकते हैं लेकिन जो आर्किटेक्ट इंजिनियर्स होते हैं उनके अंदर जो क्वालिटी होती है आपकी एक एक चीज आपकी कहां क्या चीज कहां रखी जाएगी उसकी पूरी डिटेल देते हैं आपने कभी अगर ऐसी आपको मौका मिले तो आप बड़े प्रोजेक्टों में जाएगा वहाँ पे जो आर्किटेक्ट इंजिन जो वह होती हैं बहुत मोटी फीस होती हैं क्योंकि उनको इस चीज का वह होता है और जो पड़े लिखे लोग होते हैं वो इतने समझदार होते हैं कि एक-एक इंच जगे की कीमत समझते हैं इसलिए उनको फीस देते हैं और उनसे ड्रोइंग बनाते हैं आप बनाए ना बनाए वो आपकी मर्जी है मैं उस पर बैस नहीं करता किसी से भी कि आपको बनवानी चीए वो आपकी मर्जी है आप जाने आपका काम जाने वो आपके लिए फायदा है या नुकसान है तो इस चीज पे आपको पिसे द्यान र जाता है ठेकेदार भी प्रोब्लम में फ़स जाते हैं जब भी कोई काम करते हैं उसको प्रोपर रेट नहीं मिलता तो वो कहीं न कहीं इधर उधर का काम करते हैं तो दोस्तों वीडियो थोड़ा लंबा हो रहा है अगर आपको और जानकारी चीए तो आप अपने चैनल तेश शिविल कॉंटेक्ट को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा लीजिए जिस आने वाली हर वीडियों आपको मिल सके थैंक्यों दोस्तों